जी हाँ दोस्तों, कप्तान Rohit Sharma की कप्तानी में पहला वनडे खेलने उतरी वेस्ट इंडीज के सामने टीम इंडिया ने छह विकेट से जीत दर्ज करी। आप सभी को बता दें दोस्तों, Rohit Sharma जीत से काफी नाराज भी दिखे, जीत हुई लेकिन कहीं ना कहीं उनको चाहिए थोड़ा और सुधार टीम इंडिया में। इन सब चीजों को दोस्तों साइड रखते हुए बात करते हैं स्कोर कार्ड मैच हाईलाइट पर, किस तरीके से मैदान में रनआउट हुए बुरी तरीके से Rishabh Pant, तो दूसरी तरफ Virat Kohli कुछ बड़ी गलती करते हुए अपनी विकेट खोकर आए। और दूसरी तरफ बात करें दोस्तों, Rohit Sharma के पसंदीदा खिलाड़ी Ishan Kishan और Yuzvendra Chahal ने उनको मैच जिताकर भी दिया। बात करें किस तरीके से टॉस जीतकर टीम इंडिया ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन थी। केएल राहुल की गैर मौजूदगी में Ishan Kishan को ओपनिंग का जिम्मा मिला। वहीं Virat Kohli, Rishabh Pant, Suryakumar Yadav, Deepak Hooda, Washington Sundar, Shardul Thakur, Mohammed Siraj, Yuzvendra Chahal और Prasidh Krishna नजर आए। वहीं वेस्ट इंडीज की प्लेइंग इलेवन में Brandon King, Shai Hope, Darren Bravo, Shamarh Brooks, Nicholas Pooran, Kieron Pollard, Jason Holder, Fabian Allen, Alzarri Joseph, Akeal Hosein और Kemar Roach हमें देखने को मिले। बात करें दोस्तों, वेस्ट इंडीज ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ छिहत्तर रन दस विकेट के नुकसान पर बनाए, जिसमें सबसे ज्यादा रन दोस्तों बनाए थे Jason Holder ने इकहत्तर गेंदों में सत्तावन रन की पारी खेली। Prasidh Krishna ने उन्हें चलता किया था, चार छक्के लगाए थे अपनी इस पारी में Jason Holder ने। और वहीं Fabian Allen ने तिरालीस गेंदों में उनतीस रन की पारी दो चौके की मदद से खेली थी। आठवें विकेट के लिए बहुत बड़ी पारी थी, एक तरीके से कह सकते हैं निर्णायक पारी साबित हुई, क्योंकि दोस्तों अगर इतने भी रन नहीं बनते तो शायद वेस्ट इंडीज 125 या 130 के आसपास ही रह जाती अगर यहां पर Jason Holder रन नहीं बनाते। शुरुआत बहुत खराब रही थी। Shai Hope आठ रन बनाकर सिराज की गेंद पर आउट हो गए थे। Brandon King तेरह run, DM Bravo अट्ठारह run, Shamarh Brooks बारह रन छब्बीस गेंदों में, Nicholas Pooran तो पच्चीस गेंदों में अट्ठारह रन की ही बनाकर आउट हो गए थे। दोस्तों Virat Kohli और Rohit Sharma, भले Virat Kohli कप्तानी पद से हटा दिया गया लेकिन लीडरशिप क्वालिटी इनके अंदर नजर आई और लीडरशिप करते भी नजर आए, टीम को लीड करते नजर आए। रोहित Rohit Sharma जहां कप्तानी के तौर पर फैसले ले रहे थे, वहीं क्रिएटिव माइंड के साथ Virat Kohli फैसले ले रहे थे। डीआरएस के मामले में Virat Kohli ने काफी सपोर्ट किया। जब Rishabh Pant मना कर रहे तब भी दोस्तों पंत के मना करने के बावजूद Virat Kohli ने कहा कि डीआरएस लो और डीआरएस सही रहा था टीम इंडिया के पक्ष में। गेंदबाजों की बात की जाए तो दोस्तों Yuzvendra Chahal ने 10 ओवर के करीब खेल में उनचास रन देते हुए चार विकेट चटकाए। वहीं Washington Sundar ने भी तीन विकेट अपने नाम करी, दो विकेट Prasidh Krishna ने और सिराज ने दो मेडन ओवर भी डाले, प्लस एक विकेट भी हासिल करा। वेस्टइंडीज की टीम को एक सौ छिहत्तर पर रोकने के बाद टीम इंडिया बल्लेबाजी करने उतरी, एक सौ सत्तर रन उन्हें चेस करना था। Rohit Sharma और Ishan Kishan ने ही ओपनिंग चौरासी रनों की दे दी, वो भी तेरह ओवर के अंदर, यानी टी ट्वेंटी बना दिया था इस गेम को, जिसमें इक्यावन गेंदों में साठ रन की पारी Rohit Sharma ने दस चौके एक छक्के की मदद से खेली थी। एक सौ सत्रह का इनका स्ट्राइक रेट था। Alzarri Joseph ने इनको एलबीडब्ल्यू आउट किया था। वहीं दूसरी तरफ Ishan Kishan भी छत्तीस गेंदों में अट्ठाईस रन बनाने में कामयाब हुए, दो चौके एक छक्के की मदद से। Virat Kohli दोस्तों चार गेंदों में आठ रन बनाए थे, दो चौके की मदद से। Rishabh Pant नौ गेंदों में ग्यारह रन बनाए थे, लेकिन Alzarri Joseph जब बॉल करा के फॉलो थ्रू में जा रहे थे तो सूर्य कुमार ने जो शॉट मारा उनके पैर पर लगकर सीधा विकेटों में जाके लगे, जिसकी वजह से Rishabh Pant रन आउट हो गए थे।
Suryakumar Yadav और Deepak Hooda ने पारी संभाली। Deepak Hooda का डेब्यूट मैच था, टीम इंडिया का एक हजारवां मुकाबला था ओडीआई का, तो जीत कर शानदार यहां पर सेलिब्रेट किया। बत्तीस गेंदों में छब्बीस रन Deepak Hooda ने, छत्तीस गेंदों में चौंतीस रन Suryakumar Yadav ने बनाए। Alzarri Joseph ने दो विकेट झटकी, वहीं Akeal Hosein ने एक विकेट। एक सौ अठहत्तर रन चार विकेट के नुकसान पर टीम इंडिया ने अट्ठाईस ओवर बना लिया। बाईस ओवर का खेल अभी भी बाकी था और छह विकेट से टीम इंडिया यह मुकाबला जीत जाती है। एक हजार वनडे मुकाबला Rohit Sharma की कप्तानी में। Next9sports की रिपोर्ट।